नमस्कार जी एस ट्रीवी में आपनों स्वागत शें उंसु भद्रेश समाचार उपर नजर करता पहला सिधा आपने जीवन प्रसारान बता वे निवोक थी के जा वड़ा प्रदान नरेंद्र मोधी संबोधन करी गया आश्यों कि नेशनल हो गया है कि लोकल से ग्रोबल हो गया और यह सब आपने किया है अपने दिल में भारत को बसा कर रखने वाले हर भारतिये ने ये किया है साथियों यहां आप इतनी दूर दूर से आये हैं कुछ पुराने चहरे हैं कुछ नए चहरे हैं आपका याए प्यार यह मेरा बहुत बड़ा सोभाज्य है मुझे वो दिन याद आते हैं जब मैं पीम भी नहीं था सीम भी नहीं था नेता भी नहीं था उस समय एक जिग्यासू के तौर पर यहां आप सब के बीच आया करता था इस धर्ती को देखना इसे समझना मन में कितने ही सवाल लेकर के आता था जब मैं किसी पत पर नहीं था उससे पहले भी मैं अमेरिका के करीब करीब 29 स्टेट्स में दोरा कर चुका था उसके बाद जब मैं सीम बना तो टेकनोलोजी के माध्रम से आपके साथ जुडने का सिलसिला जारी रहा पी एम रहते हुए मैंने आपसे अपार्स ने पाया है अपन तो पाया है 2014 में मेडिशन स्क्वार 2015 में सौन होसे 2009 में हुस्टन 2023 में वसिंग्टन और अब 2024 में नियोर्क और आप लोग हर बार पिछला रेकॉड तोड़ देते हैं साथियों मैं हमेशा से आपके सामर्थ को भारतिय डायस्पोरा के सामर्थ को समझता रहा हूं जब मेरे पास कोई सरकारी पद नहीं था तब भी समझता था और आज भी समझता हूं आप सब मेरे लिए हमेशा से भारत के सबसे मजबूत ब्रेंड एम्बेसेडर रहे हैं और इसलिए मैं आप सब को राश्ट दूत कहता हूं आपने अमेरिका को भारत से और भारत को अमेरिका से कनेक्ट किया है आपका स्कील आपका टैलेंट आपका कमिटमेंट इसका कोई मुकाबला नहीं है आप साथ समंदर पार भले आये गए हैं लेकिन कोई समंदर इतना गहरा नहीं जो दिल की गहराईयों में बसे हिंदुस्तान को आप से दूर कर सके मा भारती ने जो हमें सिखाया है वो हम कभी भी भूल नहीं सकते हम जहां भी जाते हैं सब को परिवार मानकर उनसे घुल मिल जाते हैं डाइवर्सिटी को समझना डाइवर्सिटी को जीना उसे अपने जीवन में उतारना यह हमारे समस्कारों में हैं हमारी रगों में हैं हम उस देश के बासी है जहां सेंक्रों भाशाएं हैं सेंक्रों बोलिया है दुनिया के सारे मत है पंथ है फिर भी हम एक बनकर नेक बनकर आगे बढ़ रहें यहां इस हॉल में ही देखिये कोई तमिल बोलता है कोई ते लुगू कोई मले आलम तो कोई कंड़ा कोई पंजाबी तो कोई मराढ़ी और तो कोई गुजराती तो कोई गुजराती तो भाशा अनेक है लेकिन भाव एक है और वो भाव है भारत माता की वो भाव है भारतियता दुनिया के साथ जुड़ने के लिए कि हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है सबसे बड़ी ताकत है यही वैल्यूज हमें सहज रुप से ही विश्व बंधु बनाती है हमारे यहां कहा जाता है तेन तक तेन भुन्जि था यानि जो त्याग करते हैं बेही भोग पाते हैं हम दूसरों का भना करके त्याग करके सुख पाते हैं और हम किसी भी देश में रहे कि यह भावना नहीं बदलती है हम जिस सुसाइटी में रहते हैं वहां ज्यादा से ज्यादा योगदान करते हैं यहां अमेरिका में आपने डॉक्टर्स के रूप में रिसर्चर्स के रूप में टेक्ट प्रफेशनल्स के रूप में साइंटीस के रूप में या दूसरे प्रफेशन्स में जो पर्चम लहराया हुआ है वो इसी का प्रतीक है अभी कुछ समय पहले ही तो यहाँ T20 क्रिकेट वर्लक अप हुआ था और USA की टीम क्या गजब खेली और उस टीम में यहाँ रह रहे है भारतियों का जो योगदान था वो भी दुनिया ने देखा है साथियों दुनिया के लिए AI का मतलब है आर्टिफिशल इंटेलिजेंस लेकिन मैं मानता हूं कि AI का मतलब है अमेरिकान इंडियान अमेरिका इंडिया यह स्पिरीड है और वही तो नई दुनिया का AI पावर है यही AI स्पिरीड भारत अमेरिका रिस्तों को नई उंचाई दे रहा है मैं आप सभी को इंडियन दैस्पुरा को शेलूट करता हूं घिल्ट अ प्रे अब्रुति अपिर अनृट्ट अहें बनेर्शन अमेरिकानस अमेरिकानस dipsथल झाल उंचे भारत टूल साथियों, मैं दुनिया में जहां भी जाता हूँ, हर लीडर के मुँझ से भारतिय डायस्पोरा की तारी भी सुनता हूँ. कल ही प्रेजिदेंट बाइडन मुझे डेलावेर में अपने घर ले गए थे। दिल छेव लेने वाला मुमेंट रहा। यह सम्मान एक सो चालीस करोड भारतियों का है। यह सम्मान आपका है, आपके पुर्शार्थ का है। यह सम्मान यहां रहने वाले लाखों भारतियों का है। मैं प्रसिडेंट बाइडन का आभार करूँगा और साथ ही आपका भी आभार वेक्त करूँगा। साथियों, 2024 का यह साल पूरी दुनिया के लिए बहुत एहम है। एक तरफ दुनिया के कई देशों के बीच संगर्श है, तनाव है, तो दूसरी तरफ कई देशों में डेमोक्रेसी का जश्न चल रहा है। भारत और अमेरिका डेमोक्रेसी के जश्न में भी एक साथ है। यहां अमेरिका में चुनाव होने वाले हैं और भारत में चुनाव हो चुके हैं। भारत में हुए यह इलेक्षन हुमन हिस्ट्री के अब तक के सबसे बड़े चुनाव थे। आप कल्पना कर सकते हैं। अमेरिका की कूल आबादी से भी करीब दो गुने वोटर्स इतना ही नहीं। पूरे यूरोप की कूल आबादी से ज्यादा वोटर्स इतने सारे लोगों ने भारत में अपना वोट डाले। जब हम भारत की डेमोक्रेशी का उसका स्केल देखते हैं तो और भी गर्व होता है। तीन महिने का पोलिंग प्रोसेस पंदरा मिलियन यानि डेड़ करोर लोगों का पोलिंग स्टाफ एक मिलियन यानि दस लाज से जाधा पोलिंग स्टेशन डाई हजार से जाधा पॉलिटिकल पार्टीज आठ हजार से जाधा केंडिडेट्स अलग अलग भासाओं के हजारों न्यूज पेपर्स सेंकडो रेडियो स्टेशन सेंकडो टीवी न्यूज चैनल करोडों सोचल मीडिया एकाउंट्स लाखों सोचल मीडिया चैनल्स ये सब भारत की डेमोक्राशी को वाइबरन बनाते हैं ये फ्रीडम अप एक्स्प्रेशन के विस्तार का दौर है इस लेवल की स्ट्रिटनी से होकर हमारे देश की चुनावी प्रक्रिया गुजरती है और साथ्यों इस लंबी चुनावी प्रक्रिया से गुजर कर इस बार भारत में कुछ अभूत्पुर्व हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है अपकी बार अपकी बार अपकी बार साथ्यों तीसरी बार हमारी सरकार की वापसी हुई है और अइसा पिछले साट सालों में भारत में नहीं हुआ था भारत की जंता ने ये जोया नया मेंडेट दिया है उसके माइने बहुत है और बहुत बड़े भी है ये तीसरे टम में हमें बहुत बड़े लक्ष साधने है हमें तीन गुना ताकत और तीन गुना गती के साथ आगे बढ़ना है आपको एक शब्द याद रहेगा पुष्प हां कमल माल दीजिए मुझे इतराज नहीं है पुष्प और मैं पुष्प को डिफाइन करता हूँ पी फर प्रोग्रेसिव भारत यू फर अंस्टोपेबल भारत एज फर स्पिरिच्व भारत एज फर हुमेनिटी फस्को समर्पित भारत पी फर प्रोश्परस भारत यानि पुष्प पुष्प की पांच पंगुडियों को मिला कर ही विख्सिद भारत बनाएंगे साथियों साथियों मैं भारत का पहला प्रधान मंत्री हूँ जिसका जन्म आज़ादी के बाद हुआ आज़ादी के अंदोलन में करोडो भारतियों ने स्वराज के लिए जीवन खपा दिया था उन्होंने अपना हीत नहीं देखा अपने कमफर्ट जो उनकी चिंता नहीं की वो तो बस देश की आज़ादी के लिए सब कुछ भूल कर अंग्रेजों से लड़ने चल पड़े थे उस सफर में किसी को फांसी का फंदा मिला किसी के सरीर को गोलियों से भून दिया गया को यांतनाय सहते हुए जेल में ही गुजर गया कहियों की जमानी जिंदगी जेल में कब गई साथियों हम देश के लिए मर नहीं पाए लेकिन हम देश के लिए जरूर जी सकते हैं मनना हमारे नसीब नहीं था जीना हमारे नसीब है पहले दिन से मेरा मन और मेरा मिशन एक दम क्लियर रहा है मैं स्वराज के लिए जीवन नहीं दे पाया लेकिन मैंने तै किया सुराज और समर्द्य भारत के लिए जीवन समर्पित करूंगा मेरे जीवन का एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा रहा जिसमें मैं सालों साल तक पुरे देश में घुमता रहा भटकता रहा जहां खाना मिला वहां खा लिया जहां सोने को मिला वहां सो लिया समंदर के किनारे से लेकर पहड़ों तक रेगिस्तान से लेकर बर्फिली चोटियों तक मैं हर खेत्र के लोगों से मिला उनको जाना समझा मैंने अपने देश के जीवन अपने देश के संस्त्रति अपने देश की चुनोतियों का कि फर्स्ट हैंड एक्सपिरियंस लिया कि वो भी एक वक्त था जब मैंने अपनी देशा कुछ और तैकी थी लिगे नियती ने कि राजनीती में पहुंचा दिया कि कभी नहीं सोचा था कि एक दिन चिप मिनिस्टर बनूंगा और बना तो गुजरात का लॉंगे सर्विंग चिप मिनिस्टर बन गया तेरा साल तक गुजरात का चिप मिनिस्टर रहा इसके बाद लोगों ने प्रमोशन देकर मुझे प्राइमिस्टर बना दिया लेकिन दसकों तक देश के कौने में कौने में जाकर मैंने जो सीखा है उसीने चाहे राज्य हो या कैंद्र मेरे सेवा के मोडल को मेरे गवर्नेंस के मोडल को इतना सफल बनाया है पिछले दस सान में इस गवर्नेंस मोडल के सफल का आपने देखी है पूरी दुनिया ने देखी है और अब देश के लोगों ने बहुत बड़े भरोसे के साथ मुझे ये तीसरा ट्रम स्वंपा है ये थर्टम में मैं तीन गुना जादा दाइत्व बोत के साथ आगे बढ़ रहा हूं साथियों आज भारत दुनिया के सबसे युवा देशों में से एक है भारत एनरजी से भरा हुआ है सप्रों से भरा हुआ है रोज नए किर्टमान हर रोज नई खबर आज ही एक और बहुत अच्छी खबर मिली है चेस ओलिम्पियाड में मैंस और मिमेंस दोनों में भारत को गुल्ड मिला है लेकिन एक और बात बताओ जब जाजा तालिया बजाने पड़ेगी ये लगभग सो साल के इत्याज में पहली बार हुआ है पूरे देश को हर हिंदुस्तानी को हमारे चेस प्लेयर्ज पर बहुत गर्व है एक और ए आई है जो भारत को ड्राइव कर रही है आप अर व्हों कौन सा और है वह है यह फ़र एस्परेशनल आई फर इंडिया एस्परेशनल इंडिया थि कि यह नया फोर्थ है नई उर्जा है आज करोड़ों भारतियों की एस्पिरेशन भारत की ग्रोथ को ड्राइव कर रहे हैं हर एस्पिरेशन नए एच्चिवमेंट को जन्म देती है और हर एच्चिवमेंट नए एस्पिरेशन के लिए खाद पानी बन रही है एक दसक में भारत दस्वें नंबर से दस्वें नंबर से पांच्वें नंबर की एकोनोमी बन गया अब हर भारतिये चाहता है कि भारत जल्दी से थार्ड लार्जेस्ट एकोनोमी बने आज देश के एक बहुत बड़े वर्के की बेसिक नीट्स पुरी हो रही है पिछले दस साल में करोडों लोगों को क्लीन कुकिंग गैस की सुविदा मिली है उनके घर तक पाइप से साब पानी पहुंत ले लगा है उनके घर में बिली कनेक्शन पहुंचा है उनके लिए करोडों टॉइलेट्स बने है ऐसे करोडों लोग अब क्वालिटी लाइप चाहते है आथ लोगों अब भारत के लोगों को सिरफ रोड नहीं उन्हें शांदार एक्स्प्रेस बेच आईए अब भारत के लोगों को सिरफ रेल कनेक्टिविटी नहीं उन्हें हाइस्पीड ट्रेन चाहिए हर भारत के बारत के हर शहर के अपेच्शा है उसके यहां मेट्रो चले भारत के हर शहर के अपेच्शा है उसका अपना एरपोर्ट हो देश का हर नागरिक हर गाउं शाहर चाहता है कि उसके हाँ दुनिया की बेश्ट्ष विधाएं हो और इसका नतीजा हम देख रहे हैं 2014 में भारत के सिर्फ पांच शहरों में मेट्रो थी आज 23 शहरों में मेट्रो है आज दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रो नेट्वर्क भारत में है और इसका हर दिन विस्तार हो रहा है साथियों 2014 में भारत के सिर्फ 70 शहरों में 70 शहरों में एरपोर्ट से आज 140 से जादा शहरों में एरपोर्ट है 2014 में 100 से भी कम ग्राम पंचायतों में ब्रॉडबेंड कनेक्टिविटी थी 100 से भी कम आज 2 लाग से भी जादा पंचायतों में ब्रॉडबेंड कनेक्टिविटी है 2014 में भारत में 140 मिलियन यानि 14 करोड के आसपास LPG कंजुमर थे आज भारत में 310 मिलियन यानि 31 करोड से जादा LPG कंजुमर है जिस काम में पहले सालों लग जाते थे वो काम अब महिनों में खत्म हो रहा है आज भारत के लोगों में एक आत्म विश्वास है एक संकल्प है मंजिल तक पहुंचने का इरादा है भारत में डेवलप्मेंट एक पीपन्स मूवमेंट बन रहा है और हर भारतिय विकास के इस मूवमेंट में बराबर का पार्टनर बन गया है उसे भरोजा है भारत की सफलता पर भारत की उपलब्दियों पर साथियों भारत आज लेंड अफ अपर्चुनिटीज है अउस्षरों की दर्ती है अब भारत आउस्षरों का इंतजार नहीं करता अब भारत आउस्षरों का निर्मान करता है बीटे दस साल में भारत ने हर सेक्टर में अपर्चुनिटीज का एक नया लॉंचिंग पैड तैयार किया है आप देखिए सिर्फ एक दसक में ही और ये बात आप सब को गर्व देगी सिर्फ एक दसक में ही पंद्रा पचीस करोड लोग गरीबी से बाहर निकले है ये कैसे हुआ ये इसलिए हुआ हमने पुरानी सोच बदली एप्रोच बदली हमने गरीब को EMPOWER करने पर फोकस किया 50 करोड ये 500 मिलियन से जादा लोगों को बैंकिंग सिस्टम से जोड़ा 55 करोड यानि 550 मिलियन से जादा लोगों को पात लाख रुपिय तक का फ्री मेडिकल ट्रिट्मेंट देना चार करोड याने चालिस मिम्यन से ज़्यादा फैमिलिस को पक्के घर देना कोलेटरल फ्री लोन्स का सिस्टेम बनाकर करोडों लोगों को इस अप क्रेडिल से जोड़ना ऐसे अन्यकों काम हुए तब इतने लोगों ने खुद ने गरीबी को हराया और वो गरीबी से निकल करके आज यही नियो मिडल क्लास भारत के डवलप्मेंट को तेज गती दे रहा है साथियों हमने विमेन वेलफर के साथ ही विमेन लेट डवलप्मेंट पर फोकस किया सरकार में जो करोडो घर बनवाए उनकी रजिस्ट्री महिलाओं के नाम हुई है जो करोडो बैंक खाते खुले उसमें आधे से जादा खाते महिलाओं के खाते खुले दस सान में भारत की दस करोड महिलाएं माइक्रो एंट्रप्रिनर्शिप स्कीम से जुड़ी है मैं आपको एक और एक्जामपल देता हूँ हम भारत में एग्रिकल्चर को टेकनोलोजी के साथ जोडने में अनेक प्रयास कर रहे हैं उसमें आज खेती में किसानी में भरपुर मात्रा में ड्रोन का उप्योग आज भारत में नजर आता है शायद द्रोन आपके लिए नई बात नहीं है तेकिन नई बात यह है इसकी जिम्मेदरी कौन समलता है पता है ये रूरल विमें के पास है हम हजारों महिलाओं को ड्रोन पाइलर्स बना रहे हैं एगरिकल्टर में टेक्नलोजी का ये बहुत बड़ा रिवलुशन गाउं की महिलाएं लेकर आ रही है साथियों जो एरियाद पहले निगलेक्पेड से वो आज देश की प्राइवरिटी है आज भारत जितना कनेक्टेड है उतना पहले कभी नहीं रहा आप हैरान होंगे आज भारत का 5G मार्केट बताओं बुरा नहीं लगेगा ना आज भारत का 5G मार्केट अमेरिका से भी बड़ा हो चुका है और यह दो साल के भीतर भीतर हुआ है अब तो भारत मेड इन के लिया सीष जी पर काम कर रहा है ये कैसे हुआ ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने इस सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए पॉलिसीज बनाई हमने इन इंडिया टेटलोलोजी पर काम किया हमने सस्टे डेटा पर मोबाइल फोन मैनुफेक्टरिय पर फोकस किया आज दुनिया का करीब करीब हार बड़ा मोबाइल ब्रांड मेडिन इंडिया है आज भारत दूनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मैनुफेक्चरर है एक जमाना था मेरे आने दे पहले जब हम मोबाइल इंपोर्टर है थे आज हम मोबाइल एक्सपोर्टर बन गए है साथ्यों अब भारत पीछे नहीं चलता अब भारत नई व्यवस्ताए बनाता है अब भारत ने तृत्व करता है भारत ने डिजिटल पब्लिक इंफ्रस्टर्टर डिपी आई का नया कंसेप्ट दुनिया को दिया है डिपी आई ने इक्वेलिटी को प्रमोट किया है ये करप्शन को कम करने का भी बहुत बड़ा माध्यम बन गया है भारत का यूपी आई आज पुरी दुनिया को आकर्सित कर रहा है आपकी जेब में वॉलेट है लेकिन भारत में लोगों की जेब के साथ ही फौन में वॉलेट है इवॉलेट है अनेख भारती है अब अपने डॉक्यमेंट्स फिजिकल फोल्डर्स में नहीं रखते हैं उनके पाद डीजी लोकर है वो एर्पोर्ट में जाते हैं तो डीजी यात्रा से सीमलेस ट्राविल करते हैं यह डीजीटल पब्लिक इंफ्रासक्चर जॉब्स इनोवेशन और इससे जुड़ी हर टेक्नोलोजी का लॉंचिंग पैड बन गया है साथियों भारत भारत अब रुकने वाला नहीं है भारत अब थमने वाला नहीं है भारत चाहता है दुनिया में जादा से जादा डिवाइस मेड इन इंडिया चिप पर चले हमने सेमी कंड़क्टर सेक्टर को भारत की तेज ग्रोथ का आधार बनाया है पिछले साल जून में भारत ने सेमी कंड़क्टर सेक्टर के लिए इंसेंटिव गोशित किये थे इसके कुछी महिनों बाद माइक्रोन की पहली सेमी कंड़क्टर यूनीट का सिलान्याद भी हो गया अब तक भारत में ऐसी पाँच यूनीट्स स्विक्रुत हो चुकी है वो दिन दुर नहीं जब आप मेड इन इंडिया चीप यहां अमेरिका में भी देखेंगे यह छोटी सी चीप विक्सित भारत की उडान को नई उंचाई पर ले जाएगी और यह मोदी की गारंटी है साथ्यों आज भारत में रिफॉर्म्स के लिए जो कन्विक्शन जो कमिट्मेंट है वो अभूत पूर्वा है हमारा ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन प्रोग्रेम इसका बहुत बड़ा उदार्ण है दुनिया की सेवंटीन परसेंट पॉपिलेशन होने के बावजूद ग्लोबल कार्बन एमिशन में भारत की हिस्सेदारी सिरफ चार परसेंट है कि दुनिया को बर्बास करने में हमारा कोई रोल नहीं है कि पूरी दुनिया की तुलना में एक तरह से यह पह सकते ना के बरावर है हम भी सिर्फ कार्बन फ्यूइल जला कर अपनी ग्रोथ को सपोर्ट कर सकते थे लेकिन हमने ग्रीन ट्रांजिशन का रास्ता चुना प्रकृती प्रेम के हमारे संस्कारों ने हमें गाइड किया इसलिए हम सोलर वीन हाइड्रो ग्रीन हाइड्रोजन और नुक्लियर एनर्जी पर इन्वेस्मेंट कर रहे हैं आप देखिए भारत जी ट्वेंटी का ऐसा देश है जिसने पैरिस क्लाइमेट गोल्स को सबसे पहले पूरा कर दिया 2014 के बाद से भारत ने अपनी सोलर एनर्जी इंस्ट्रॉल केपिसिटी को 30 गुना से जादा बढ़ाया है हम देश के हर घर को सोलर पावर होम बनाने में जुटे हैं इसके लिए रूप टॉप सोलर का बहुत बढ़ा मिशन हमने शुरू किया है आज हमारे रेल्वे स्टेशन और एर्पोर्ट सोलराइज हो रहे हैं भारत गरों से लेकर सर्कों तक एनर्जी एफिशन लाइटिंग के रास्ते पर चल पड़ा है इन सारे प्रयासों से भारत में बहुत बड़ी संख्या में ग्रीन जॉप पैदा हो रहे हैं सात्यों 21 सदी का भारत एजुकेशन स्कील रिसर्च और इनोवेशन के दम पर आगे बढ़ रहा है आप सभी नालंदा उनिवर्सिटी के नाम से परिचीत है कुछ समय पहले ही भारत की प्राचीन नालंदा उनिवर्सिटी कि नए अवतार में सामने आई है आज सिर्फ उनिवर्सिटी कोई नहीं बलकि नालंदा स्पिरिट को भी रिवाइब कर रहा है पूरी दुनिया के स्टुडेंट्स भारत आकर पड़ें हम इस तरह का आधुनिक एकॉजमिस सिस्टिम बना रहे हैं कि बीटे दस साल में भारत में ये भी जरा आप लोगों को याद रखने जैसी बात बताता हूं मैं बीटे दस साल में भारत में हर सप्ता एक युनिवर्सिटी बनी है हर दीन दो नए कॉलेज बने हैं हर दीन एक नई आई टी आई की स्थापना हुई है दस साल में ट्रीपल आई टी की संख्या नव से बढ़कर पचीस हो चुकी है आई एम्स की संख्या तेरा से बढ़कर इकीस हो चुकी है एम्स की संख्या तीन गुना बढ़कर बाईस हो चुकी है दस साल में मेडिकल कोलेजों की संग्यामी लगबाग दोगुनी हो चुकी है टॉप ग्लोबल उनिवर्सिटी पी आज भारत आ रहा है भारत का नाम है अभी तक दुनिया ने भारत के डिजाइनर्स का दम देखा अब दुनिया डिजाइन इन इंडिया का जलवाद देखेंगे साथियों आज हमारी साजेदारी पूरी दुनिया के साथ बढ़ रही है पहले भारत सबसे समान दूरी की निती पर चलता था इक्वल डिस्टन्स अब भारत सबसे समान नज्दिती की निती पर चल रहा है हम ग्लोबल साउथ की भी बुलंद आवाज बन रहे हैं आपने देखा होगा भारत की पहल पर जी ट्वेंटी समीट में आफ्रिकान यूनियन को सथाई सदस्यता मिली आज जब भारत ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर कुछ कहता है तो दुनिया सुनती है कुछ समय पहले जब मैंने कहा तो उसकी गंभीरता सब ने समझी साथियों आज दुनिया में कहीं भी संकट आए भारत फॉर्स्ट रिस्पोंडर के रुपे सामने आता है कोरोना के समय में हमने 150 से ज़्यादा देशों को वैक्सिन और दवाईयां भेजी कहीं भूकम पाए कहीं साइक्लोन आए कहीं ग्रह युद्ध हो हम मदद के लिए सबसे पहले पहुँचते हैं यही हमारे पुर्खों की सीख है यही हमारे समस्कार है साथियों आज का भारत दुनिया में एक नए केटलिक